ओम श्री वेंकटेशाय नमः। मैं professor S V S S Narayana Raju YouTube channel में आप सबका मैं स्वागत करता हूँ। संत श्री गोस्वामी तुलसीदास जी द्वारा रचित Sri Ramcharit Manas के अरण्यकांड से संबंधित आज मैं और एक पद की व्याख्या करने जा रहा हूँ। अब तक क्या हुआ, नारद मुनि राम नाम की महिमा से महिमा से संबंधित जो भी बता दिया, कृपा सिंधु कृपा वत्सल भक्तवत्सल प्रभु श्री सीतारामचंद्र स्वामी जी ने नारद मुनि से कहा कि ऐसा ही हो कहकर राम नाम की महिमा पर अपने जो सहमति दे दिया है। तब नारद जी ने मन ही मन बहुत हर्ष से भरकर प्रभु के चरणों में प्रणाम किया। अब आगे क्या हुआ, सबसे पहले गोस्वामी तुलसीदास जी के शब्दों में पद देखेंगे। अति प्रसन्न रघुनाथहि जानी, पुनि नारद बोले मृद भानी। राम जबहिं प्रेरेउ निज माया, मोहेहु मोहि सुनहु रघुराया। तब <clears throat> विवाह मैं चाहउ कीन्हा, प्रभु केहि कारन करै न दीन्हा। सुनि सुनु मुनि तोहि कहउँ सहरोसा, बजहि जे मोहि तज सकल भरोसा। करउँ सदा तिन्ह के रखवारी, जिमि बालक राखै महतारी। गह सिसु बच्छ अनल अहि धाई, तहँ राखै जननी अरगाई। प्रौढ़ भएँ तेहि सुत पर माता, प्रीति करई नहीं पाचिल बाता। मोरे प्रौढ़ तनय सम ज्ञानी, बालक सुत सप दास अमानी। जनहि मोर बल निज बल ताही, दुहु कहाँ काम क्रोध रिपु आही। यह विचारि पंडित मोहि भजहि, पायहु ज्ञान भगति नहीं तजहि। काम क्रोध लोभादि मद प्रबल मोहि कै धारी। जिन्ह मह अति दारुण दुखद माया रूपी नारी। देखिए, अब इतने अत्यंत प्रसन्न भगवान से नारद पूछ रहे हैं।
अति प्रसन्न रघुनाथहि जानी, पुनि नारद बोले मृदुबानी। राम जबहि प्रेरेउ निज माया, मोहेहु मोहि सुनहु रघुराया। प्रभु श्री रामचंद्र जी को अत्यंत प्रसन्न जानकर नारद मुनि जी फिर कोमल वाणी से बोले, हे राम जी, हे रघुनाथ जी, सुनिए, जब आपने अपनी माया को प्रेरित करके मुझे मोहित किया था, तब विवाह मैं चाहूँ कीन्हा, प्रभु कीन्ही कारण करई न दीन्हा। सुन मुनि तोहि कहूँ सहरोसा, बजहि जे मोहि तजि सकल भरोसा। तब मैं विवाह करना चाहता था, हे प्रभु आपने मुझे किस कारण विवाह नहीं करने दिया। अब प्रभु बोले, देखिए हे मुनि सुनो, मैं तुम्हें हर्ष के साथ ये कहता हूँ कि जो समस्त आशा भरोसा छोड़कर केवल और केवल मुझको ही भजते हैं, करव सदा तिन्ह के रखवारी, जिमि बालक राकई महतारी, गह सिस बच्च अनल अहि दाई, तह राकई जननी अरगाई। मैं सदा सदा उनकी वैसे ही रखवाली करता हूँ जैसे माता बालक की रक्षा करती है। छोटा बच्चा जब दौड़ दौड़ कर आग और सांप को पकड़ने जाता है तो वहाँ माता उसे अपने हाथों से अलग करके बचा लेती है। प्रौढ़ बै ते ही सुत पर माता, प्रीति करई नहीं पाचिल बाता। मोरे प्रौढ़ तनय समज्ञानी, बालक सुत सप दास अमानी। और बड़े होने सदा सयानी हो जाने पर उस पुत्र पर माता प्रेम तो करती है, परंतु पिछली बात नहीं रहती, अर्थात मातृपरायण शिशु की तरह फिर उसको बचाने की चिंता नहीं करती है। क्यों? वह माता पर निर्भर ना कर अपनी रक्षा अपने आप खुद करने के लिए सक्षम हो जाते हैं। ज्ञानी मेरे प्रौढ़ सयाने पुत्र के समान है और तुम्हारे जैसे अपने बल का मान ना करने वाला सेवक मेरे लिए शिशु अर्थात पुत्र के समान है। जनहि मोर बल निज बल ताही, दुई कहाँ काम क्रोध रिपु आही। यह विचारि पंडित मोहि भजही, पायहु ज्ञान भगति नहीं तजही।
मेरे सेवक को केवल और केवल मेरा ही बल रहता है और उस उसे अर्थात ज्ञानी को अपना बल होता है। पर काम क्रोध रूपी शत्रु तो दोनों के लिए बराबर है, लेकिन भक्त के शत्रुओं को मारने की जिम्मेदारी मुझ पर ही रहती है, क्योंकि वो मेरे परायण होकर मेरा ही बल मानता है। परंतु अपने बल को मानने वाले ज्ञानी के शत्रुओं का नाश करने की जिम्मेदारी मुझ पर नहीं है। ऐसा विचार कर पंडित जन अर्थात बुद्धिमान जो ज्ञानी लोग क्या करते हैं, मुझको ही बजते हैं। वे ज्ञान प्राप्त होने पर भी भक्ति को नहीं छोड़ते हैं। यहाँ तुलसीदास और एक बार ज्ञान से भक्ति पर अधिक बल दिया है। काम क्रोध लोभादि मद प्रबल मोह कै धारी, तिन्ह मह अति दारुण दुखद माया रूपी नारी। काम क्रोध लोभ और मद आदि मोह अज्ञान की प्रबल सेना है। इनमें माया रूपिणी अर्थात माया की साक्षात मूर्ति स्त्री तो अत्यंत दारुण दुख देने वाली है। इसी संदर्भ में यहाँ एक मैं ये कहना चाहता हूँ, जो पुरुष आध्यात्मिक मार्ग में आगे साधन करता है उनके लिए का माया रूपिणी, माया की साक्षात मूर्ति सबसे दुख देने वाली, अड़चन देने वाली, कष्ट देने वाली, तकलीफ देने वाली तो स्त्री ही है। इसके साथ साथ जो स्त्री अगर आध्यात्मिक मार्ग में आगे बढ़ने के लिए, मोक्ष मार्ग में आगे बढ़ने के लिए साधना करती हैं, उनके लिए भी सबसे ज़्यादा तकलीफ, दुख, क्लेश, कष्ट देने वाला और माया रूपिणी अर्थात माया की साक्षात मूर्ति तो पुरुष ही है। यहाँ भारतीय सनातन धर्म की विशेषता है कि स्त्री और पुरुष में कोई भेदभाव नहीं है, there is no gender discrimination. अब इस पद का मैं संक्षेप में अर्थ बताना चाहता हूँ। फिर रघुनाथ जी को अति प्रसन्न जानकर नारद जी मधुर वचन बोले, हे राम जी, हे रघुनाथ सुनिए, जब आपने अपनी माया को प्रेरित कर मुझे मोहित कर रखा था, तब मुझे विवाह करने की चाहती। हे प्रभु, आपने किस कारण विवाह नहीं करने दिया? प्रभु बोले, हे मुनि सुनो, मैं तुमसे अत्यंत प्रसन्नतापूर्वक कहता हूँ कि जो समस्त आशा भरोसा तज कर केवल और केवल मेरी आराधना करते हैं तो मैं सदा उनकी रक्षा करता रहता हूँ। जैसे माता अपने बालक की रक्षा करती रहती हैं, जब बालक आग और सांप को पकड़ने दौड़ता है तो तब माता उसे अलग करके उसकी रक्षा करती हैं। बड़े हो जाने पर उस पुत्र पर माता का स्नेह तो रहता है, परंतु पिछली बात नहीं रह जाती, क्योंकि वो माता पर निर्भर ना होकर अपनी रक्षा स्वयं करने लगता है। अर्थात ज्ञान, ज्ञानी भक्त मेरे सयाने पुत्र के समान है और तुम्हारे जैसे मान रहित सेवक मेरे लिए शिशु अर्थात पुत्र के समान है। भक्त को केवल मेरा ही बल होता है और उसे ज्ञानी को अपना बल पर काम क्रोध बल पर रहता है। तो काम क्रोध रूपी शत्रु तो दोनों के लिए बराबर है, लेकिन भक्त के लिए शत्रुओं को मारने का दायित्व मुझ पर होता है, क्योंकि उसे मेरे ही बल का भरोसा होता है। परंतु अपने बल पर निर्भर होने वाले ज्ञानी के शत्रुओं का नाश करने की जिम्मेदारी मुझ पर नहीं होती है। यह विचार कर पंडित लोग क्या करते हैं, मुझको ही बजते हैं। वे ज्ञान प्राप्त कर लेने पर भी भक्ति को कभी भी नहीं छोड़ते हैं, ना त्यागते हैं। काम क्रोध लोभादि मद प्रबल मोह कई धारी, तिन्ह मई मह अति दारुण दुखद माया रूपी नारी। काम क्रोध लोभ अहंकार आदि मोह की प्रबल सेनाएं हैं, इनमें भी अत्यंत दारुण दुख देने वाली माया रूपिणी स्त्री ही है। यहाँ जो आध्यात्मिक मार्ग में साधन करने वाले पुरुष के लिए सबसे दुख देने वाली माया रूपिणी स्त्री है, तो अगर आध्यात्मिक मार्ग में मोक्ष, मोक्ष की ओर जाने के लिए जो साधन करने वाली स्त्री के लिए भी अत्यंत दारुण दुख देने वाला तो पुरुष ही है। भारतीय सनातन धर्म में कोई भेदभाव नहीं है, स्त्री पुरुष दोनों भी समान है। बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्रीमन्नारायण।